कि ही फ्रेंट्स कैसे आप सब लोग वेलकम बैक टू माय यूटुब चैनल तो मेरी बैन की शादी को वैसे तो एक साल हो गए है 2021 में हुई थी शादी और यह मैंने भी नया चैनल बनाया है तो इसलिए अब लेट वीडियो अप्लोड कर रही हो मैं हल्दी के वीडियो अप्लोड कर चुकी हो और यह है महंदी का वीडियो तो आप लोग देख सकते हो मारिया महंदी रसम ऐसे होती है कोई मुझे भी तो दिखा दो मैं सबको देखा रही हूँ अरे वीडियो में मैं सबको दिखा रही हूँ मुसकानी दराओ मेरे तरफ कैमरा घुमाओ आगे पूरा दिखाना पूरा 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 हुआ है तो यहां पर इस सीन में यह मैडम जी महंदी लगवा लगवा कर थक चुकी थी तो ऐसे बैठी हुई थी बईज़ादी के टाइम में मेहंदी वाले दिन सबसे जादा थकान होती है ब्राइट को नहीं को भी हो रही थ देखो कैसे लेट गया रहा हमसे यह लोग फोटो कीचो मेरी फोटो यह देखो तो बैया सबसे अच्छी की जोई थी कोविडे में साधी करने करने का एक फायदा था खर्चा बहुत कम हुआ था हमारा लोगों का वीडियो बंड़ा स्लो मुशन में मैं आउमल बना रही है वीडियो साध हमारे रिस्तेदार भी देखते होंगे तो अच्छी बात है लाइक कर देना सेर कर देना तो कोविड के टाइम पे आदे से ज्यादा लोग मरने के डर से नहीं आयते कि टपकना जाए तो हमारे यह ज़्यादा कोई आया नहीं था तो ना तो कोई मतलब आधार के नाम पे रागलाय अर। बिद्टी, भात लगा नवा नवा hack ज्था लगात लिए ओधी वोग डिश्टी पडार के दावच्ट के लिए अजानी नवे हुआ जानी लिए ओगाँ। इंग आजाने जानी को इनको ठाच कराई यहा हुआ जो तीन चार एक जनियाओं तो तो पिल्गों शाचे बखाड़ में अपकाड़ मेरा फोनने मुस्काल पोन पखाड़ मुस्काल फोन पखाड़ में अजिवा नानम कर दो अज़को आध कर दो पोन पार अधिक कर दो अधिक हुआ है तो फ्रेंड्स देख चुके यहां पे मंडब घड़ चुका है तो तो मंडब मेरी बड़ी वाली सस्टर उनके हजबन एंड उनकी बीटी और मैंने मिलके गाड़ा था तो यह मंडब हमारा ऐसे लग चुका है पापा तो फोरी चाहिए मास्क पहने थे और कैप भी उपर लगाये थे कोविड उस टाइम पे बहुत भेंका तरीके से चल रहा था इसलिए हमारे आंग इतना खाली खाली था और वैसे भी अच्छी बाते मैं तो चाहती हूँ कि यह जैसे कोविड आया था तो इस टाइप से कोई जैसे गवर्मेंट कुछ निकाल दे कि 50 लोग ही अवैलेबल ने शादी में तो सबसे बहुत ही अच्छी चीज निकलेगी क् कि जितने लोग आते हैं उतने तरह की बाते बनती है और बढ़ियां यह ठीक रहता है कि खर्चा काम होता है तो देख्या फ्रेंट यह देखो हमारा फोटो सेशन हो रहा था बड़ी वाले सस्टर और जनकी शादी थी उनका यह मेहंदी हल्दी और यह मेरे हाथों में लग मेहंदी और यह मम्मी कुछ पूजा कर रही थी वह जो घड़े रखे हुए आप लोगों को दिख रहा होगा इन घड़ों में कोई मतला पता नहीं कुछ ऐसे मंत्रपड़ पड़के डाले जाते हैं जिस इन मंडब गड़ता है जितनी भी बुराईयां होती है घड़े के अ नाम लेके तब डाला जाता है यह कोई रस्म होती है मुझे पता नहीं है इस रस्म के बारे में तो यह देखो गाइस तो यहां पर पूजा वगएरा सब खतम हो चुकी थी रात का टाइम था हमारे फोटोशोट चल रहा था रात को भी यह दिली से भाबी लोग आ गयते भाबी और उनकी बैटी बैटी बैठी हुई है पीछे यह देखो गाइस फोटोशोट यह देखो यह देखो मज़ा आ गया था वाई ऐसे बहुत सुकुन साथ थी में शादी ने पट गई थी मेरी बैएन की तो यह वीडियो थोड़े मेरी लेट डल रहे हैं लेट नहीं बहुत थी लेट एक साल पुराने वीडियो आई है मैं इसलिए अपलोड कर रही हूँ क्योंकि यह मेरी आईड प्रवाइन के वीडियो में डालती हूं अक्सर तो जो प्रॉपर जो ब्लॉग व्लॉग है वो इसमें ही आएंगे उसमें भी व्लॉग डालती है और इसमें भी डालूगी है अपने नहीं है डी स्टार्ट के यह तकि जब मेरी जादी पर आंगे मेरा फ्यूचर हो तो सब क यह तो यहां पर भी तक ममी कर रही थी है रसम आप कर रहे थे पापा ममी के उसमें जो पलू होता है उसमें पापा के मनलब गंचे में यहां गाणडबान किया है हजबन वाइफ करते हैं रसम तो मेरे मम्मी पाप ये रसम कर रहे थे कोई इसका भी मुझे नाम नहीं पता है कुछ दाल वाल साइथ कुछ बट्टी जा रही थी यहां पर देखो मम्मी दाल वो सिलवट्टा नहीं होता है पुराने जवाने गाउं में होता था तो इस पीसी जाती है यह देखो मम्मी पीस रही थी और पापा ऐसा कुछ कर रहे थे पता नहीं कि गाइस इस रसम को क्या कहते हैं बट मैंने शूट कर लिया और पूछना बोले कि यह कौन सी रसम होती है और अब मैं दिली में हूं तो फिर कौन बताएगा इसलिए इसको कुल मिल कि मंडब गड़ता है उसके निचे दाल पीसी जाती है जो भी होता हो यह देखो पहले मम्मी पीस रही फिर पापा पीस रहते है तो यह रसम चलती रहती नौजे तक फिर यह ऐसे बहन को बुलाया गया हाथ में गेहूं और कुछ लेके बहन कुछ मतलब कुछ रसमें देख अब इससे भी कुछ करवाया जाएगा है साथ इसको तेल पुझना या कुछ कहते हैं मुझे तो लग रहा है पिए देखो कि शादी के एक दिन पहले रसम होती है हमारे यह मंडब जब गड़ता है यह जिन की रसम है तो आप लोग वीडियो ऐसे देखिए हिंदू सादी ज कि एक डांस सब्राइस बैं जाता है तो फिर हमने डांस किया है I wanna be the greatest, everybody on their fake shit I look around and feel like everybody is the fakest I make this, everyday and I'm impatient Hoping one day I blow up from the basement Statement, the top is so vacant Out on your shit that I think is amazing Waiting for my day when I'm playing Sold out shows where a thousand faces, ay Give me that crown, get in my way and you'll be put down It ain't your place, I'll diss my town If I want that shit, then I'll get it right now I'm losing it, the noose, it fits some looser shit A stupid myth, you choose to live or choose to dip You choose to fight or lose your grip and lose your gift I feel like I'm losing my mind Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign I feel like I'm losing my mind Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign Yeah, there's no mercy in this world Just hunger, thirsty persons In different versions Each new update, that shit worsens Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin We all have different burdens That all seem to cause us